अब कल्पित विधि से माध्य निकालने के लिए हमें डी आई निकालना होता है और एक्स भी हमको निकालना होगा। एक्स कैसे निकालेंगे हम? एक्स निकालने के लिए हमें क्या करना है, जो वर्ग अंतराल की जो बीच की संख्या है वो हमको लेनी है। या तो इन दोनों को प्लस कर लीजिए और फिर दो का भाग देके निकाल लीजिए, या सिंपली अगर आपको समझ में आ रहा है कि दोनों के बीच में संख्या कौन सी आ रही है तो वो आप ले ले सकते। जैसे पांच और पंद्रह के बीच में संख्या जो है वो क्या है, दस है। पांच और पंद्रह के बीच में दस है। पंद्रह और पच्चीस के बीच में संख्या कौन सी है, बीस। पच्चीस और पैंतीस के बीच में तीस, पैंतीस और पैंतालीस के बीच में चालीस, पैंतालीस और पचपन के बीच में पचास और पचपन और पैंसठ के बीच में साठ। ये हमारे पास क्या आ गई, संख्या आ गई है, x की वैल्यू हमारे पास आ गई है। अब हमें क्या करना है, हमें निकालना है डी आई। और डी आई हम कैसे निकालते हैं, डी आई हम निकालते हैं x में से a निकालकर। X में से हमें क्या माइनस करना है, a हमको माइनस करना है। अब आप बोलोगे कि a इसमें हम किसको माने, a हमारा क्या होगा क्या माइनस कर सके। तो आपका जो xi है, x है, उसमें से आपको एक संख्या ले लेनी है। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीस, बीच की संख्या कोई सी भी ले लेनी है, तीस भी ले सकते हो, चालीस भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे a को क्या लिया है, तीस मैंने a लिया है। तो a हमारा क्या हो गया, तीस हो गया। अब आपको क्या करना है, a बराबर हमने क्या ले लिया, तीस हमने ले लिया, a बराबर माइनस कर दीजिए। X में से तीस माइनस करना है, मतलब दस में से हम तीस माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा बीस, क्योंकि दस में से हमने तीस घटाया है, उल्टा हम माइनस करेंगे तो माइनस बीस आएगा। बीस में से हमको तीस घटाना है और बीस में से तीस घटाएंगे तो हमारे पास आएगा दस, वो भी कितने का आएगा, माइनस का। तो दो संख्या हमारे पास माइनस की आ गई है। अब तीस में से तीस जीरो, तीस में से तीस घटाएंगे कितना आएगा, जीरो आएगा। तीस में से चालीस घट, अब क्योंकि x में से एक घटाना है तो चालीस में से तीस घटा दीजिए। चालीस में से हम तीस घटाएंगे तो हमारे पास आएगा दस, पचास में से तीस हम घटाएंगे बीस और साठ में से तीस हम घटाएंगे कितना आएगा, तीस। तो ये हमने माइनस कर लिया। माइनस करने पर डी आई कितना आ रहा है, बीस माइनस बीस माइनस दस, जीरो, दस, बीस और तीस। अब हमें करना है F से D को गुणा, F से D को क्या करना है, गुणा करना है। छह को बीस से गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा एक सौ बीस, क्योंकि माइनस है तो माइनस लगा दीजिए, एक सौ बीस। ग्यारह को दस से करेंगे एक सौ दस, माइनस लगा दीजिए। इक्कीस को जीरो से करेंगे जीरो आएगा। तेईस को दस से करेंगे दो सौ तीस, चौदह को बीस से करेंगे दो सौ अस्सी, पांच को ती, तीस से करेंगे पांच का पंद्रह, एक सौ पचास।
ये गुणा हमने कर लिया। अब आपको क्या करना है, इसको प्लस करना है। तो सबसे पहले माइनस माइनस वाली संख्याओं को हम प्लस कर लेते हैं। तो माइनस की संख्या हमारे पास है ज़ीरो ज़ीरो, दो और एक तीन और एक और एक दो, दो सौ तीस माइनस दो सौ तीस। नेक्स्ट इसको भी हमको प्लस करना है। ज़ीरो का ज़ीरो, पाँच और आठ तेरह, तेरह और तीन, पाँच और आठ तेरह, तेरह और तीन, सोलह का छः, हासिल एक, दो दो चार और एक पाँच, पाँच और एक छः, छः सौ साठ। दो संख्या आ गई हमारे पास माइनस दो सौ तीस और छह सौ साठ। ज़ीरो का ज़ीरो, तीन और आठ ग्यारह, ग्यारह और पाँच ग्यारह और पाँच सोलह की छह हासिल एक, दो दो चार और एक पाँच और एक छह, छह सौ साठ। अब माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस होता है, तो छह सौ साठ में से हम दो सौ तीस को क्या कर लेंगे, माइनस कर लेंगे। छह सौ साठ में से माइनस करना है दो सौ तीस, ज़ीरो में से ज़ीरो कट किया ज़ीरो, छह में से तीन कट किया तीन, और छह में से दो कट किया कितना आएगा चार, तो कितना आया हमारा चार सौ तीस। सिग्मा डी एफ कितना आया चार सौ तीस। नेक्स्ट अब हमको निकालना है सिग्मा एफ, और सिग्मा एफ को हमें क्या करना है, प्लस करना है। एफ की जो वैल्यू है सबको प्लस करना है, और उनको प्लस करने पर हमारे पास आएगा अस्सी। कितना आएगा अस्सी। तो दो वैल्यू हमें चाहिए थी, सिग्मा एफ और सिग्मा एफ और डी एफ डी, जो हमारे पास कितना है चार सौ तीस। अब आगे हमें सूत्र लगाना है इसका और फिर क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो सूत्र क्या है इसका वो देख लेते हैं हम। तो इसका सूत्र है हमारे पास माध्य is equal to A plus sigma D F बटा सिग्मा एफ। तो अब ए क्या है हमारे पास तीस, हमने लिया था तीस, सिग्मा डी एफ कितना है चार सौ तीस और सिग्मा एफ कितना है अस्सी। एक जीरो से एक जीरो कट हो जाएगा, तीस हमारे पास है, तैयालीस में आठ का भाग दे दीजिए, आठों पंजे चालीस, क्योंकि आगे से भाग नहीं जाएगा तो पॉइंट लग जाएगा, आठों पंजे चालीस, तीस होगा, आठ एक आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस, बचेगा छह, तो आठों सातों छप्पन, बचेगा चार, आठों पंजे चालीस, कितना आया तीन सौ पिचहत्तर। अब तीस में आप तीन सौ पिचहत्तर, पाँच पॉइंट तीन सौ पिचहत्तर को प्लस कर दीजिए, तीस और पाँच को प्लस किया पैंतीस, और पैंतीस, तीस और पाँच को पैंतीस, पैंतीस पॉइंट तीन सौ पिचहत्तर, इसका क्या होगा राइट आंसर होगा। तो हमारा माध्य कितना आया पैंतीस पॉइंट तीन सौ पिचहत्तर इसका आंसर है।